मित्रों एवं विद्यार्थियों, मैं Vishwanath Mishra आप सभी का आज फिर से अभिवादन करता हूँ। आज हम कार्ल मार्क्स की चर्चा को उससे आगे बढ़ाएंगे जहां हमने इसे भाग एक में छोड़ा था। यदि आप में से कोई मुझसे आज ही जुड़ रहे हैं तब कृपया इस भाग को सुनने से पहले कार्ल मार्क्स को कैसे समझें इस पर भाग एक को जरूर सुन लें। तो आइए सीधे बात को आगे बढ़ाते हैं और समझते हैं कि वैज्ञानिक समाजवाद की स्थापना के लिए कार्ल मार्क्स की हाइपोथेसिस यानी कि प्राकल्पना क्या है। मार्क्स एक साथ आठ प्राकल्पना को लेकर चलते हैं। उनकी पहली प्राकल्पना है कि विकास अंतर्विरोधों के क्रमिक समायोजन की एक ऐसी प्रक्रिया है जो अंतर्विरोधों के पूरी तरह से समापन तक चलती रहती है। इसे हम अंग्रेजी में ऐसे कह सकते हैं कि the first hypothesis of Karl Marx is that the development is a gradual process of adjustment of contradictions that ends with the complete cessation of contradictions. उनकी दूसरी प्राकल्पना है कि अंतर्विरोधों के कारण होने वाले संघर्ष का स्वरूप उत्पादन के साधन एवं उत्पादन के संबंधों पर निर्भर करता है, यानी कि the nature of struggle due to contradictions depends on the means of production and the relation of production. Marx की तीसरी प्राकल्पना पर यदि हम आएँ तो तीसरी प्राकल्पना को कुछ ऐसे कह सकते हैं कि पूंजीवाद उत्पादन का सबसे अधिक विवेक सम्मत प्रणाली है, यानी कि capitalism is the most rational system of production. अब मार्क्स के चौथे हाइपोथेसिस को देखते हैं तो वह कुछ ऐसे बनती है कि पूंजीवाद के आंतरिक अंतर्विरोध पूंजीवाद को नष्ट कर देंगे। It means the inner contradictions of capitalism will destroy capitalism. और पांचवी हाइपोथेसिस कार्ल मार्क्स की ऐसे बनेगी कि अतिरिक्त मूल्य का शोषण और श्रमिकों से श्रम का अलगाव पूंजीवाद का आंतरिक अंतर्विरोध है, यानी कि exploitation of surplus value and separation of labour from labourer is the inner contradictions of capitalism.
अब हम लोग मार्क्स के छठी हाइपोथेसिस को देख लें तो वह कुछ इस प्रकार से व्यक्त हो सकती है कि पूंजीवाद के मध्य अवस्था में शोषण के प्रति सामूहिक चेतना का उदय हो जाने के कारण पूंजीवाद के आगे का विकासात्मक विकास गुणात्मक विकास है। यानी कि the further development of capitalism will be a qualitative development due to the rise of collective consciousness against exploitation that emerges on the middle stage of capitalism. अब कार्ल मार्क्स के सातवें हाइपोथेसिस की बात कर लें तो वह ऐसे है, ऐसे बन सकती है कि जब अंतर्विरोध समाप्त हो जाएंगे तब अंतर्विरोधों को बनाए रखने वाली संरचनाएं भी समाप्त हो जाएंगी। इसके अंग्रेजी में ऐसे कहेंगे हम लोग कि when the contradictions end then the structures that maintain the contradictions will wither away. और अंतिम हाइपोथेसिस को हम लोग इस प्रकार बना सकते हैं कि आवश्यकताओं की गुलामी से मुक्ति पाकर मानव जाति वास्तव में स्वतंत्र हो सकती है। मतलब mankind can be truly free only by being freed from slavery of necessities. यहाँ एक बात ध्यान देने की है कि यदि हम कार्ल मार्क्स के संपूर्ण वांग्मय को, मतलब कलेक्टेड वर्क्स को देखते हैं, तब जाकर के उससे इस प्रकार के हाइपोथेसिस निकाली जा सकती है। हमको और आपको कोई ऐसा डॉक्यूमेंटेशन नहीं मिलने वाला है जहां पर इन आठ हाइपोथेसिस की चर्चा की गई हो। यानी कि आप यह कह सकते हैं कि जिस हाइपोथेसिस को मैं कार्ल मार्क्स की हाइपोथेसिस बनाया हूँ वह मेरे द्वारा कार्ल मार्क्स को पढ़ने की हाइपोथेसिस बनाई हुई कही जा सकती है। लेकिन यह जो हाइपोथेसिस है, मैं आपसे आग्रहपूर्वक करना चाहूँ, कहना चाहूँगा कि इस पर आप स्वयं विचार करें और विचार करने के बाद मार्क्स के साहित्य का अध्ययन करें तो आपको एक बेहतर मार्ग मिल सकता है कार्ल मार्क्स को समझने का। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आप यदि मार्क्स के इन हाइपोथीसिस के रेंज को देखिए और विचार कीजिए कि इनके सत्यापन के लिए मार्क्स ने कितने बड़े मानवीय इतिहास को, संस्कृति को, कला को, विज्ञान और तकनीक के विकास को, अर्थव्यवस्था और राजनीति को अपने अध्ययन का आधार बनाया है, तब वह आपको अद्भुत लगेगा, अद्वितीय लगेगा। यहाँ मैं यह भी स्पष्ट करना चाहता हूँ कि मार्क्स की हाइपोथेसिस मानव जाति को सबसे अधिक व्यापक आधार वाली मानवीय स्वतंत्रता प्रदान करने के उद्देश्य से बनाई गई कोई पहली हाइपोथेसिस नहीं थी, बल्कि इतिहास के अलग-अलग कालखंडों में धरती के अलग-अलग कोने पर कई बार इतने व्यापक प्रस्ताव वाली हाइपोथेसिस बनी है और उसके आधार पर कभी-कभी सर्वेक्षणात्मक, अनुभवात्मक या अधिकांशतः काल्पनिक ग्रंथ लिखकर सिद्धांत भी बनाने के प्रयास हुए हैं। उदाहरण के लिए आप भारत में रामायण और महाभारत को ही ले लीजिए। इन ग्रंथों में सत्य और धर्म की स्थापना के लिए सिद्धांत बनाए गए हैं। इनका भी समाज के अंतर्विरोधों और संघर्षों का निवारण करना ही उद्देश्य है। आप जानते हैं कि मार्क्स भी यही दावा कर रहे हैं कि जो उनका लेखन है, उनका विचार है, जिस पर वो काम कर रहे हैं, उसका उद्देश्य यह है कि इस दुनिया को संघर्षों से, अन्याय से और अंतर्विरोधों से मुक्ति दिलाई जा सके। तो चाहे वह मार्क्स का साहित्य हो, चाहे दुनिया में अन्य जो श्रेष्ठ साहित्य जिनको हम कहे गए हैं, हम कह रहे हैं, वहाँ हम देखते हैं कि शोषण से मुक्ति और अन्याय से मुक्ति के लक्ष्य दोनों ही जगह हैं। परंतु जो जिनके बारे में कार्ल मार्क्स को आधार बना करके हम कहेंगे कि जो गैर मार्क्सवादी साहित्य हैं, इनकी प्रकृति विवरणात्मक है और दार्शनिक है। इन ग्रंथों ने मूल्य मीमांसा के, खास करके यदि मैं रामायण और महाभारत के बारे में कहूँ तब ये बात ज़्यादा सटीक होगी। और वैसे तो ये पूरी दुनिया में जो साइंटिफिक राइटिंग्स नहीं है उस पर भी ये लागू होती है कि इन ग्रंथों ने मूल्य मीमांसा को तथ्य मीमांसा के ऊपर अधिक वरीयता दिया है। इसी तरह यूरोप में भी मार्क्स ने देखा कि सुकरात से लेकर जॉन स्टुअर्ट मिल तक खूब मूल्य मीमांसा हुई है, परंतु समाज में शोषण और अन्याय समाप्त नहीं हुए। यहाँ तक कि पूरी दुनिया में शोषण और अन्याय को दूर करने के नाम पर जिन धर्मों और मूल्यों का उदय हुआ, वे स्वयं भी शोषण और अन्याय के माध्यम बन गए। युग बदले, मतलब स्टेज ऑफ सिविलाइजेशन बदला और मूल्यों और धर्मों की व्याख्या भी बदली, परंतु इन सब के बीच में जो कुछ नहीं बदला वह था शोषण और अन्याय। यदि आपको लगता है कि हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जहां शोषण और अन्याय नहीं है, तब तो फिर आगे किसी नए ज्ञान की जरूरत ही नहीं है। लेकिन यदि आपको ऐसा लगता है कि इस दुनिया में शोषण और अन्याय है और इसको दूर करने की ज़रूरत है, तब तब तो तथ्य मीमांसा की भी ज़रूरत है और मूल्य मीमांसा की भी ज़रूरत है। यहाँ एक बात मैं और स्पष्ट करना चाहूँगा कि जो मैं मूल्य और धर्म यहाँ कह रहा हूँ, जिन शब्दों का इस्तेमाल कर रहा हूँ, वहाँ मैं धर्म शब्द का इस्तेमाल उसी अर्थ में कर रहा हूँ जिस अर्थ में कार्ल मार्क्स ने किया है। और यह बड़ी रुचिकर बात है कि सावरकर भी उसी अर्थ में धर्म की व्याख्या करते हैं, यानी कि पंथ के रूप में, संप्रदाय के रूप में और रिलीजन के रूप में। यद्यपि यह एक अलग मसला है और इस विषय पर विस्तार से तो मैं यहाँ जाने की कोशिश नहीं करूँगा, फिर भी कुछ संक्षेप में संकेत अवश्य करना चाहूँगा ताकि एक तो हम अपने हाइपोथेसिस और मार्क्स को समझने के स्ट्रक्चर में कुछ तुलनात्मक परिप्रेक्ष्य जोड़ सकें और दूसरा आपके लिए भी कुछ ऐसे सूत्र छोड़ जाएं ताकि आप इन मुद्दों पर भी विचार कर सकें। देखिए, यहाँ पर मैं आप कुछ विचार कर सकें उसके लिए जो सूत्र देना चाहता हूँ उसमें से पहला यह है कि पॉलिटिकल इंक्लाइनेशन ऑफ, मतलब जो किसी धर्म का पॉलिटिकल इंक्लाइनेशन होता है वही उसे पंथ या रिलीजन बना देता है। मार्क्स को धर्म के संदर्भ में अधिकांश लोग बस इतना ही समझते हैं कि धर्म अफीम है और आ, मतलब religion is opium of the masses, और यह कार्ल मार्क्स का कथन है।
वैसे तो परीक्षा में पास हो जाने के लिए इतना ही काफ़ी है, परंतु यह स्कॉलर होने के लिए काफ़ी नहीं, काफ़ी नहीं है और उन लोगों के लिए भी पर्याप्त नहीं है जो सनातन धर्म की रक्षा करना चाहते हैं। ध्यान दीजिए, मैं कह रहा हूँ कि जो लोग सनातन धर्म की रक्षा का बीड़ा उठाए हुए हैं उनके लिए भी इससे आगे जरने, आगे चलने की ज़रूरत है। तो कार्ल मार्क्स ने जो यह कहा कि religion is the opium of masses, वास्तव में कार्ल मार्क्स इस कथन का प्रयोग contribution to the critique of Hegel's philosophy of right में करते हैं। और यह भी एक अधूरा ग्रंथ था, मार्क्स इसको पूरा नहीं कर पाए थे और मार्क्स की मृत्यु के बाद ही यह ग्रंथ प्रकाशित हो पाया था। यहाँ हम उस पूरे कथन को यदि अपने संदर्भ में लाने का प्रयास करें तो वह कथन कुछ इस प्रकार से है कि religion is the sigh of oppressed creature, the heart of heartless world and the soul of soulless conditions. It is the opium of the people. और कभी-कभी इसे पीपुल की जगह मासेस भी लिखा हुआ देखा जा सकता है। अब विचार कीजिए कि वह आह यानी कि साई क्या है। हृदयहीन संसार का हृदय और आत्महीन संसार की आत्मा है वह धर्म। परंतु अब इसे आगे बढ़कर एक दूसरे सवाल के माध्यम से समझें कि क्या धर्म हमेशा से एक आह, एक कराह, एक तरस की तरह ही रहा है या बाद में ऐसा बन गया है। इसके लिए आप कम्युनिस्ट, सॉरी, इसके लिए आप manifesto of the communist party के चौथे पन्ने तक पहुंचिए, ज़्यादा आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जहां पर मार्क्स रिलीजन के बारे में कह रहे हैं कि बुर्जुआ व्यवस्था के सेल्फ इंटरेस्ट एवं कैश पेमेंट की व्यवस्था ने धर्म के उदात्त और स्वर्गोपम आनंद के चरित्र को हिसाब किताब के बर्फीले पानी में डुबा दिया। मार्क्स तो इसको अंग्रेजी में नहीं कहे थे, बाद में अंग्रेजी में लिखी गई, जो लिखी गई आ, मैं उसको यदि आपके साथ शेयर करना चाहूँ तो मार्क्स कह रहे हैं, it has drowned the most heavenly ecstasies of religious fervour of chivalrous enthusiasm of फिलिस्तीन सेंटिमेंटलिज्म। मतलब यह कि धर्म का राजनीतिक आर्थिक इस्तेमाल ने इसे पंथ बना दिया, रिलीजन बना दिया, और इसका जो उदात्त चरित्र था, जहाँ पर यह एक स्वर्गिक आनंद, नैसर्गिक आनंद का विषय था, वह इसका चरित्र नहीं रह गया। और यही पंथ वह आह है, तरस है, जो आम लोगों के लिए अफीम है। इसमें उदात्त और स्वर्गोपम आनंद नहीं है। इसी कारण अब, अब मतलब पूंजीवाद में धर्म भी मनुष्य को उन पीड़ाओं से मुक्त करने की काबिलियत नहीं रखता है, वैसा आनंद नहीं प्रदान कर पाता है, और बस एक आह जैसा बन करके रह गया है। कार्ल मार्क्स पूरे संदर्भ को देखें तो इतना कहने के बाद यह कहते हैं कि धर्म आम जनता के लिए, शोषित समुदाय के लिए अफीम है। खैर, कार्ल मार्क्स ने जो इस तरह की व्याख्या धर्म के संदर्भ में की है, अब यदि इसी व्याख्या को आधार माने तो यह धर्म का राजनीतिक पक्ष है। और सावरकर ने भी, जिसकी चर्चा मैं अभी थोड़ी देर पहले किया था, धर्म की व्याख्या राजनीतिक सरोकारों से मिलकर, मिलाकर ही करते हैं। इसीलिए मैंने शुरू में कहा था कि सावरकर की व्याख्या, धर्म की व्याख्या मार्क्स के नज़दीक है, दोनों सेकुलर हैं। वे भी सनातन धर्म की राजनीतिक व्याख्या करते हैं, मतलब सावरकर करते हैं, और ऐसा करते हुए सनातन धर्म को पंथ और रिलीजन बना देना चाहते हैं। पश्चिम में पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रभाव में आकर धर्म रिलीजन बनता है। ध्यान दीजिए मैं क्या कह रहा हूँ कि पॉलिटिकल इकोनॉमी के पकड़ में आकर पश्चिम में धर्म रिलीजन बन जाता है। अन्यथा दुनिया की कोई ऐसी सभ्यता और संस्कृति नहीं है जो धर्म विहीन है, धर्म विहीन हो सके। और सावरकर के बारे में मैं जो दूसरी बात कहना चाहता हूं वह यह है कि वे इस्लाम की प्रतिक्रिया में सनातन धर्म को रिलीजन बनाना चाहते हैं। खैर, इस पर आप विचार कीजिएगा और मौलिक रचनाओं को पढ़कर विचार करिएगा, न कि सुनकर। यह आप सबसे मैं बड़े विनम्र तरीके से निवेदन करता हूं और लौट कर आता हूं मार्क्स पर। मार्क्स ने इतिहास का अध्ययन करते हुए और अपने वर्तमान का ऑब्जर्वेशन करते हुए उसे अनुभव करते हुए यह पाया कि मजहबों और मूल्यों के जरिए दुनिया को जिस तरीके से समझने की कोशिश की गई है उसमें एक आधारभूत दोष है। यदि वह आधारभूत दोष न होता तो वो सब जो पूरा ज्ञान था वह मिल करके बहुत पहले ही इस दुनिया को शोषण और अन्याय से जरूर मुक्त कर दिया होता। मार्क्स ने इस दोष को दो रूप में दिखाया है। पहला यह कि पहले के सभी ज्ञान ने दुनिया को समझने की कोशिश की है, परंतु उसे बदलने की कोशिश नहीं की है। और दूसरा यह कि पहले के नॉलेज का स्ट्रक्चर, मतलब ज्ञान की संरचना में ही दोष है, और वह दोष यह है कि पहले का ज्ञान अपसाइड डाउन है, मतलब सिर के बल खड़ा है। यह सिर के बल इसलिए खड़ा है कि इसमें विचार बनते कैसे हैं, विचारों के बनने का मैकेनिज्म क्या है, उसका कोई सत्यापनी या वेरीफिएबल प्रयास कैसे किया जा सकता है, जिसके कारण उस ज्ञान को वैज्ञानिक ज्ञान कहा जा सके, ऐसा प्रयास नहीं हुआ है। इसीलिए पहले के ज्ञान को कार्ल मार्क्स एक ऐसा ज्ञान मानते हैं जो अपने सिर के बल खड़ा है। वह सिर के बल एक दूसरी वजह से भी खड़ा है। उसका वजह यह है कि वास्तव में जहाँ से उसकी शुरुआत होनी चाहिए थी, मतलब जहाँ पर उसका पैर होना चाहिए था, वहाँ पर उसका सिर है। पर इस मुद्दे पर मैं फिर अगले व्याख्यान में आपके साथ लौट करके आऊँगा। मार्क्स तो कम से कम अपनी इस बात को समझ रहे थे कि जब वे एक वैज्ञानिक पद्धति के माध्यम से पुराने ज्ञान को सत्यापनीयता और वैज्ञानिक प्रविधि के भीतर लाएंगे, तब पुराना ज्ञान धीरे-धीरे भरभरा कर धाराशायी हो जाएगा, और वे ऐसा करना भी चाहते थे। अब वैज्ञानिक पद्धति का सहारा लेकर पुराने ज्ञान की रक्षा के लिए भी काफी कुछ, ध्यान दीजिएगा, बोला जाने लगा है, लिखा नहीं, कोई श्रेष्ठ स्तरीय राइटिंग नहीं हो रहा है, बोला खूब जा रहा है। इसीलिए वैज्ञानिक पद्धति का सहारा लेकर पुराने ज्ञान की, और जब मैं यहाँ पुराने ज्ञान की बात कह रहा हूँ तो उसका संदर्भ समाज विज्ञान के विषयों से है, कि उसको आधार बनाकर वैज्ञानिक पद्धति का सहारा लेकर इस तरह के सिद्धांत विकसित नहीं किए जा पा रहे हैं।
और यहाँ पर हमें यह भी विचार करने की ज़रूरत है कि क्या जब सावरकर ने साइंटिफिक टेम्परामेंट के साथ सनातन परंपरा की व्याख्या करने का प्रयास किया तो क्या उसमें कोई थ्योरी भी प्रतिपादित की या शुरू से अंत तक सिर्फ कभी इधर की बात, कभी उधर की बात, कभी यहाँ की बात और कभी वहाँ की बात करते रह गए। परंतु छोड़िए, यह विचार आप करिएगा और हो सकता है कि आप उसमें हमसे असहमत हों, और यदि आप हमसे असहमत होते हैं तो यह मेरी बड़ी सफलता होगी, क्योंकि तब आप इन चीज़ों को वैज्ञानिक तरीके से कैसे प्रतिपादित किया जाए, इन प्रयासों के या तो कमियों को समझ जाएंगे और या तो फिर कुछ ऐसे नए सिद्धांत आप प्रतिपादित कर पाएंगे जिससे उस अधूरे प्रयास को पूरा किया जा सके। मार्क्स ने ज्ञान के निर्माण की जो क्रियाविधि है, मतलब मैकेनिज्म है, उस पर पॉवर्टी ऑफ फिलॉसफी में विस्तार से लिखा है और इसके लिए उन्होंने इसके आ, मतलब पॉवर्टी ऑफ फिलॉसफी में जो नॉलेज का मैकेनिज्म है उसके बारे में आ, दो तथ्यों की ओर विशेष रूप से हमारा ध्यान आकृष्ट करते हैं जो दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, जिसका आधार है निगेशन ऑफ निगेशन। किंतु इसकी भी बात मैं तब करूंगा जब हम लोग पद्धति की चर्चा पर आएंगे, लेकिन इसको थोड़ा सा समझे बिना हम अभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए मैं यह कहना चाहूँगा कि आपको अभी उस ओर ले जाने के बजाय उस ओर जाने के लिए जो बहुत ज़रूरी चीज़ है उसकी एक समझ आवश्यक है। और वह समझ यह है कि मार्क्स यह कह रहे हैं कि जो पुराना ज्ञान है उसके बारे में यह कह रहे हैं कि उसमें एक कल्पना का समर्थन करके या एक कल्पना का निषेध करके दूसरी कल्पना का इजाद किया गया है और उसे ही ज्ञान कहा गया है। यहाँ जो मतलब निकलता है उसे एक उदाहरण के माध्यम से समझने का हम प्रयास करते हैं। आप भौतिक साक्ष्यों के आधार पर राम को अयोध्या का शासक तो साबित कर सकते हैं, परंतु भौतिक साक्ष्यों और वैज्ञानिक पद्धति से राम को तीनों लोकों का स्वामी कैसे साबित कर सकते हैं? यदि यह साबित हो ही जाए तो दुनिया के तमाम झगड़े तो पल भर में मिट जाएंगे। परंतु जब हम ऐसा नहीं कर पाते हैं तब हम करते क्या हैं? तब हम तर्क वाक्यों के द्वारा यानी कि लॉजिक के द्वारा राम को तीनों लोकों का स्वामी घोषित करने का, स्थापित करने का, ऐसे ज्ञान के निर्माण का प्रयास करते हैं। परंतु तब हमारे तर्क वाक्यों की संरचना कैसे होती है? और जब हम तर्क वाक्यों पर आते हैं तो हमें दो तथ्यों पर ध्यान देना जरूरी हो जाता है। जब हम अपने तर्क वाक्य में लिमिटेड, मॉर्टल और मटेरियल प्रकृति के वाक्य रखते हैं, तब तो वे साइंटिफिक टूल्स के द्वारा स्थापित किए जा सकते हैं। परंतु जब तर्क वाक्य में अनलिमिटेड, इमॉर्टल और स्पिरिचुअल का निर्देश किया जाता है, तब उन्हें साइंटिफिक टूल्स के द्वारा स्थापित नहीं किया जा सकता है। और तब हम एक अमूर्त कथन को नकार कर या एक अमूर्त कथन का समर्थन करके कोई एक ज्ञान बना लेते हैं और फिर दूसरों से आग्रह करते हैं कि इस ज्ञान को स्वीकार कर लिया जाए। इस पूरी प्रक्रिया में ज्ञान के निर्माण की जिस प्रक्रिया की अभी तर्क वाक्यों के माध्यम से मैं बात कर रहा था, उसमें वैज्ञानिकता नहीं आती है। इसीलिए इस खतरे को समझना आवश्यक है। कार्ल मार्क्स इस खतरे को समझ रहे थे और वे जान रहे थे कि इस काल्पनिक ज्ञान से वास्तविक जगत को न तो समझा जा सकता है और ना ही उसको बदला जा सकता है। इसीलिए मार्क्स समझते हैं कि हाइपोथेसिस और उसे टेस्ट करने की पद्धति का अमूर्तीकरण आवश्यक है। मतलब वह सॉरी मैं उलटता उल्टा ही बोल दिया। आ, कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि मार्क्स यह समझते हैं कि हाइपोथेसिस को और उसे टेस्ट करने की जो पद्धति है उसको अमूर्त नहीं होना चाहिए, स्वयं उसे ऐसा होना चाहिए जो मूर्त हो, जिसका सत्यापन किया जा सके, जिसका वेरिफिकेशन, वेरिफिएबिलिटी, जिसका एक गुण हो। जब तक ऐसा नहीं होगा तब तक न तो हाइपोथेसिस वैज्ञानिक होगी और ना ही वह पद्धति वैज्ञानिक हो सकती है। अब मार्क्स ने इस लक्ष्य को कैसे प्राप्त किया अपने हाइपोथेसिस के निर्माण में और अपनी पद्धति के चयन में? तो मार्क्स का उत्तर है अनुभव, प्रत्यक्ष, भौतिकता और सर्वेक्षण। ये चार चीजें मैंने फिर से एक बार दोहरा रहा हूं, अनुभव, प्रत्यक्ष, भौतिकता और सर्वेक्षण। मार्क्स की हाइपोथेसिस में इन चारों का आपस में गहरा नाता है।
मार्क्स के हाइपोथेसिस की विशेषता है कि इसी से पद्धति और इसी से निष्कर्ष दोनों निकलते हैं। और आपने पढ़ा होगा, आप जानते होंगे कि एक श्रेष्ठ हाइपोथेसिस को ऐसा ही होना चाहिए जिसमें उसके अनुसंधान की पद्धति, अनुसंधान का तरीका भी उसी से निकले और निष्कर्ष भी उसी से निकले। परंतु व्यवहार में मैंने अपने अध्ययन अध्यापन के जीवन में ऐसा कम ही पाया है। मैंने अपने जीवन में अनेक ऐसे शोध देखे हैं जिसमें हाइपोथेसिस जिस पद्धति का डिमांड करती है उस पद्धति का उपयोग नहीं होता है। और मैंने यह भी पाया है कि हाइपोथेसिस जिस वेरिएबल की डिमांड करती है उसका प्रयोग भी ठीक से नहीं होता है। और ऐसा जो करते हैं, ऐसा करने वाले लोग भी मार्क्स के बारे में ऐसी उलझुल धारणाएँ रखते हैं जिनका कोई सिर पैर नहीं होता है। जबकि मार्क्स इस मामले में इतने सुगठित हैं, यानी कि परफेक्टली ऑर्गेनाइज्ड हैं, कि सिर्फ गांधी ही उनका प्रतिवाद कर सकते हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि मार्क्स को खारिज नहीं किया जा सकता है, परंतु मार्क्स को खारिज करने के लिए आपको दुनिया बदल कर दिखानी होगी। और बदल कर किसके द्वारा दिखानी होगी? धर्मों के जरिए, मूल्यों के जरिए और अहिंसा के जरिए। बात समझ रहे हैं ना मैं क्या कर रहा हूं? मैं कह रहा हूं कि कार्ल मार्क्स को खारिज करने के लिए दिखाना क्या पड़ेगा आपको? दिखाना यह पड़ेगा कि धर्मों के जरिए, मानवता के जरिए, मूल्यों के जरिए और अहिंसा के जरिए दुनिया बदली जा सकती है। और जिस दुनिया में धीरे-धीरे हिंसा बढ़ती ही जा रही हो, आप विचार कीजिए कि आप मार्क्स को खारिज कैसे करेंगे, क्योंकि वे तो स्वयं कह रहे हैं कि इस व्यवस्था में हिंसा धीरे-धीरे अधिक बढ़ती जा रही है। खैर, मार्क्स को खारिज करने की एक विधा मैंने अपनी पुस्तक में लिखी है, उसके फिफ्थ चैप्टर में आप देख सकते हैं, आप वहाँ से उसे पढ़ सकते हैं। मार्क्स के बारे में अभी बातचीत करने के लिए और भी बहुत कुछ है, परंतु आगे बढ़ने से पहले हमको आपके प्रतिक्रियाओं को जान लेने की ज़रूरत होगी। इस बीच आप कार्ल मार्क्स के जिस आठ हाइपोथेसिस की बात मैंने की है उसको समझिए और उनकी पद्धति से इसको जोड़ने की कोशिश कीजिए, जिसकी चर्चा मैं आगे आपसे करने वाला हूं।
और मार्क्स की हाइपोथीसिस में यदि आप कॉन्ट्राडिक्शंस निकालने में सफल हो जाते हैं तो आप ये जान लीजिए कि आप एक नया काम, नई रचना दुनिया को देने जा रहे हैं। परंतु इसके लिए ज़रूरी क्या है? इसके लिए ज़रूरी है कि पढ़िए, समझिए और बस पढ़िए और समझिए। आगे हम चर्चा करेंगे मार्क्स के डायलेक्टिकल मेटेरियलिज्म की और इतिहास पर उसके प्रयोग की, जिसको हिस्टोरिकल मेटेरियलिज्म कहते हैं। इस बीच आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और प्रसन्न रहें, यही मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ। नमस्कार, जय हिंद। फिर मिलेंगे और कोशिश करूँगा कि जल्दी ही मिलें।